हेलो एवरीवन, NIMCET 24 का रिजल्ट आया है और हर बार की तरह इम्पीटस का बेस्ट रिजल्ट इन इंडिया है। और इस रिजल्ट में हर तरह के स्टूडेंट हैं, classroom student, online course student, test series student. और ये आज का जो मेरा सेशन है वो स्पेशल टेस्ट सीरीज के लिए, जिसका नाम है अभ्यास, यानी प्रैक्टिस। अब समय आ गया है कि अगर आप 24 को टारगेट कर रहे हैं और अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो impetus gurukul का यूनिक टेस्ट सीरीज अभ्यास को आपको ज्वाइन करना चाहिए। क्या इसके यूनिक फीचर है, मैं वन बाय वन बताऊंगा। और मैं आपको एक बार श्योरली बोल दूं कि जो impetus gurukul की टेस्ट सीरीज है, इस टेस्ट सीरीज का आप कंपेयर कहीं भी नहीं कर सकते, क्योंकि जो इसके यूनिक फीचर हैं वो आपको कहीं नहीं मिल सकते। तो क्या-क्या यूनिक फीचर हैं वन बाय वन बताना चालू करूंगा और क्यों करना चाहिए वो भी बताऊंगा। क्योंकि होता क्या है, जब हम सेल्फ स्टडी कर रहे होते तो हमारे पास एक प्रॉपर टारगेट सेट नहीं होता। हम किसी टॉपिक को हो सकता है 4 दिन में कर लें और किसी टॉपिक को 20 दिन में भी नहीं कर पाते। Number 1 problem. Number 2, topic तो कर लिया पर आपने अगर अपने आप को असिस्ट ही नहीं किया तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपका टॉपिक सही तरीके से कवर हुआ कि नहीं। नंबर 3, कहां से स्टार्ट करना और कहां पे एंड करना है, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोई भी मैथ्स का टॉपिक का कभी कोई एंड नहीं हो सकता। ये ध्यान रखिए, किसी भी टॉपिक का कोई एंड नहीं हो सकता, क्योंकि कोई भी मैथ्स का टॉपिक एंडलेस है, पर हमें कहीं तो एंड करना है। तो हमारा जो NIMCET का सिलेबस है या जो हमारा सीयूटी का सिलेबस है, जिस भी एग्जाम के लिए आप टारगेट कर रहे हैं, उस सिलेबस से हमें 10-20 टाइम ऊपर ही जाना है, मतलब 20% ऊपर जाना है, 10-20 टाइम नहीं, 10 से 20% तक आपको ऊपर जाना है। तो आपको यह तो पता होना चाहिए कि स्टार्ट यहां है, एंड क्या करना है, फिर क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। 23 और 24 के पेपर में मैंने एक ही बात बच्चों से बोली थी कि ये, और अभी आगे के लिए भी बोल रहा हूं, कि आपको पेपर में क्या अटेम्प्ट करना है उससे ज्यादा यह भी पता होना जरूरी कि क्या अटेम्प्ट नहीं करना है। और अगर आप देखें तो 23 और 24 दोनों के पेपर का कट ऑफ इसलिए लो गया because of छोड़ने का भी बहुत स्कोप था, पर पता तो हो कि क्या छोड़ना है, पता तो हो क्या करना है, पता तो हो कि कौन से क्वेश्चन आपके फेवरेबल है और कौन से क्वेश्चन नॉन फेवरेबल है। अब आप अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो आप ये सब चीजें कैसे असिस्ट करेंगे? impetus gurukul आपको इसमें 100% हेल्प करेगा। इसलिए बोला मैंने कि impetus gurukul का test series unique test series है और जो भी बच्चा सेल्फ स्टडी कर रहा है, मैं बोलता हूं कि इससे बेस्ट टेस्ट सीरीज आपको नहीं मिल सकती। तो इस टेस्ट सीरीज का पहला यूनिक फीचर तो यह है कि आपको एक वीकली प्लान दिया जाएगा, यानी इस हफ्ते क्या पढ़ना है आपको यह बताया जाएगा और वो आपका वीक का एक टारगेट रहेगा। अब क्योंकि NIMCET का न्यू पैटर्न है section test, in fact last year Impetus Gurukul ने जनवरी से ही सेक्शन टेस्ट स्टार्ट कर दिए थे।
अब क्योंकि सेक्शन टेस्ट है तो आपको अभी से हर सेक्शन में परफॉर्म करना है, क्योंकि आपको भी पता है लास्ट ईयर तक फुल पेपर था, पूरे समय दो घंटे मैथ्स कर सकते थे, दो घंटे एलआर, दो घंटे कंप्यूटर, जो मर्जी वो। बट अब ऐसा नहीं है, सेवेंटी मिनट में मैथ्स करना है तो मैथ्स ही करना है, और जहाँ मैथ्स से आउट हुए तो आपको एलआर करना है, एलआर के समय एलआर ही करना है, कंप्यूटर और इंग्लिश के समय कंप्यूटर इंग्लिश करना है। तो ये कैसे मैनेज होगा? ये वीकली प्लान से मैनेज होगा। यानी आपको अभी से हर वीक मैथ्स को पढ़ना है, रीजनिंग को पढ़ना है, कंप्यूटर को पढ़ना है और इंग्लिश की कैसे प्रैक्टिस करनी है वो बताता हूं। अब देखिए इस पेपर में सिक्सटी परसेंट मैथ्स का वेटेज है, तो आपकी पढ़ाई में भी सिक्सटी परसेंट मैथ्स का टाइम टेबल होना चाहिए। मतलब यदि आप दस घंटे पढ़ते हैं एग्जाम्पल, तो छह घंटे आपको लॉजिकली मैथ्स पढ़ना चाहिए। चौबीस परसेंट एलआर का रोल है तो आपको दो घंटे चालीस मिनट कम से कम एलआर को देना चाहिए। कंप्यूटर का रोल बारह परसेंट है तो आपको बारह मतलब एक घंटे बीस मिनट टाइम देना चाहिए। उतनी जरूरत होती नहीं है, पर एक जनरल बात बोल रहा हूं। और इंग्लिश का केवल चार परसेंट है, पर इंग्लिश पढ़ने से नहीं आती, ये भी मिसगाइड ना हो जाए, कई बच्चे इसमें हो जाते हैं। अगर आपका बेसिक ग्रामर या इंग्लिश ठीक है तो आपके अटेम्प्ट दस क्वेश्चन में से पांच छह हो जाएँगे। आप देखना पहले, इनफैक्ट इस टेस्ट सीरीज में, अभ्यास टेस्ट सीरीज में NIMCET 24 का या 23 का पेपर आपको मिलेगा। तो जब आप वो पेपर दोगे तो आपको, आपकी अगर इंग्लिश की बेसिक नॉलेज अच्छी तो आप स्कोर कर लेंगे, पर पढ़ के करेंगे तो कम हो जाएगा, क्योंकि लैंग्वेज पे पढ़ने से कंफ्यूजन चालू होता है, बट आपको मिलेंगे। तो पहला आपको एक वीकली प्लान मिलेगा कि इस वीक में मैथ्स में ये कवर करिए, एलआर में ये कवर करिए, कंप्यूटर में ये कवर करिए और इंग्लिश में स्टडी मटेरियल के साथ आपको वो पोर्शन मिलेगा। तो आपके ये संडे को टेस्ट होंगे। ये नंबर वन थिंग। अब केवल ये पढ़िए, कहां से पढ़िए? कोई भी टेस्ट सीरीज में टेस्ट सीरीज के अलावा कुछ नहीं होता है, पर impetus gurukul की टेस्ट सीरीज में स्टडी मटेरियल भी होता है। Second unique feature, study material भी होता है वीकली प्लान के साथ। यानी आपकी कोई गाइड या बुक की जरूरत नहीं है, हो तो ठीक है, पर नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, आपको जो मटेरियल दिया जा रहा है वही करना है। और ये मटेरियल आपको कहां पे खत्म करना है इस बात को भी बता देगा, यानी आपकी वो प्रॉब्लम खत्म। स्टार्ट और एंड कहां पे करना है, बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक, जिसमें zero level sheet, DPT daily practice test, TWPT topic wise practice test, ये तीनों टाइप की आपको असाइनमेंट्स मिलेंगी जिसको आपको सॉल्व करना है। ये एक दूसरी चीज है। अब आपके पास एक कंटेंट हो गया, ये करना है इस week, next week, next week आपका टॉपिक खत्म होता जाएगा, बढ़ते जाएँगे। Third and most important unit, unique factor, unique feature जो एक्चुअल में भी कोई नहीं दे सकता और ना देता है। कुछ लोग बोलते हैं, जब मेरे पास इम्पीटस में बच्चे जुड़ते हैं तो बताते हैं सर हमें बोला था पर दो तीन टेस्ट के बाद ऐसा नहीं हुआ। impetus gurukul में जो टेस्ट पेपर्स होते हैं उनके लाइव एनालिसिस होते हैं, आपको टेस्ट पेपर के प्रिंटेड सॉल्यूशन मिलेंगे, पर साथ में मैं लाइव एनालिसिस भी दूंगा। उससे एडवांटेज क्या होगा, आपकी क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच डेवलप होगी, यानी आपको लाइव क्लासेस भी मिलेंगी टेस्ट सीरीज में, केवल टेस्ट सीरीज नहीं है। यानी जो यूनिक फीचर्स हैं ये बहुत ही आपको बूस्ट करने वाले हैं, आपकी रैंक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको लाइव एनालिसिस मिलेगा जिसमें आपको क्वेश्चन कौन से अटेम्प्ट करना है, कौन से ड्रॉप करना है, कौन से फर्स्ट राउंड में करना है, कौन से सेकंड राउंड में करना है, कौन से लीव करना है, ये छोटे छोटे फीचर्स और मैं खुद डिस्कस करूंगा तो आपको समझ में आएंगे, मैथ्स में भी, एलआर में भी, कंप्यूटर में भी। तो जब और जब मैं ये पेपर एनालिसिस देता हूं तो अगले वीक का प्लान भी डिस्कस करता हूं। आप कुछ चीजें भी पूछ पाते हैं मुझसे क्योंकि लाइव क्लासेस होती है। तो ये यूनिक फीचर है। तो कुछ लोगों ने किए चालू पर दो तीन क्लास के बाद बंद हो जाते हैं, इम्पीटस में नहीं होते, एंड तक चलेंगे। अब कोई पेपर बहुत सिंपल है या बाद में जब मॉक रेगुलर होते हैं तो जो इंपॉर्टेंट मॉक होते हैं उनके साथ होगा। तो ये third and most important feature कि आपको पेपर के लाइव एनालिसिस मिलेंगे। तो मैंने नंबर वन बताया weekly plan, number two complete study material, number three paper का लाइव एनालिसिस। फिर आपको जब रैंक मिलती है, ये टेस्ट सीरीज में जब आप टेस्ट पेपर देते हैं तो बिल्कुल रियल मॉक जैसे होते हैं। मैंने लास्ट ईयर इतने पेपर्स लिए कि बच्चों को हर और हर लेवल के होंगे, basic level, simple, tough, higher level. आपको मैनेजमेंट और स्ट्रेस लेवल अभी से मैनेज करना है। और सबसे ज्यादा इस बार आपको अगर कोई काम करना है तो वो एक्यूरेसी पे, क्योंकि जो बच्चे अच्छा पढ़ रहे थे फिर भी कई बार सिलेक्ट नहीं हो पाए, उसमें उनके अटेम्प्ट तो हुए पर रॉन्ग ज्यादा हो गए। इस पे भी काम करना है। किस क्वेश्चन को कितना टाइम दिया है वो सब आपको दिखेगा, तो आप मुझसे डायरेक्टली कनेक्ट हो जाते हैं। तो आप कई सारी चीजों में समय रहते इंप्रूव करते हैं। कई बच्चे बोलते हैं सर हम सोचते हैं कि पहले पूरा सिलेबस कर लें फिर टेस्ट पेपर दें। ये गलती मत करिएगा, क्योंकि फिर इंप्रूवमेंट के लिए टाइम ही खत्म हो जाएगा और सिलेबस कभी खत्म नहीं होता। हमें एक पॉइंट पे जाके खत्म करना होता है। तो impetus gurukul का मटेरियल ये बता देगा कि आप बस स्टॉप, अब न्यू टॉपिक हो रहा है, अब ये न्यू टॉपिक हो रहा है, अब ये न्यू टॉपिक हो रहा है, आप उस ऑर्डर में पढ़ते चलेंगे। तो एक आपका माइंडसेट रहेगा। और हर हफ्ते जब लाइव टेस्ट पेपर के एनालिसिस में मैं आऊंगा तो आप डायरेक्टली कनेक्ट हो जाएंगे, तो आपकी एक रेगुलरिटी और डिसिप्लिन मेंटेन होगा, रैंक आएगी जिससे आप बूस्टअप हो सके। कहीं आपको भटकने की जरूरत नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, सेल्फ स्टडी वाले बच्चे कई बार भटकते बहुत हैं, इधर भटक रहे हैं उधर भटक रहे हैं। अभी मैंने जब अवार्ड सेरेमनी ली तो उसमें बहुत सारे सीनियर बच्चे हैं, उन्होंने यही बोला सर कुछ बच्चे बहुत ज्यादा ही भटक जाते हैं, एक टॉपिक कई बार दो दो महीने तक चलता रहता है, इससे भी पढ़ लें उससे भी पढ़ लें इससे भी पढ़ लें। उससे होता यह है कि आप किसी एक टीचर के साथ आपकी फ्रीक्वेंसी मैच नहीं करती और आप कंफ्यूज बने रहते हैं। तो सारे कंफ्यूजन दूर हो सकते हैं। तो ये अभ्यास टेस्ट सीरीज स्टार्ट करिए। और एक और इंपॉर्टेंट बात, यूनिक चीज, कि इसी वीक से आपके क्या क्या टेस्ट होंगे, आप टेस्ट में भी समझिए। अब आती है बात संडे टेस्ट की। अभी आपके संडे टेस्ट में क्या होंगे? Number one, concept building test, CBT, नाम भी वही रखा है, कंसेप्ट बिल्डिंग टेस्ट, जिसमें एलआर, कॉन्ट और बेसिक मैथमेटिक्स होगा। Number two, basic mathematics test, यानी आपकी नाइन टेंथ की अगर मैथ्स के कम कंसेप्ट वीक है, क्योंकि पेपर का लेवल ऐसा है कि जिसके लिए बेस स्ट्रांग है वो। करंट टॉपिक मैथ्स का टेस्ट, जो करंट टॉपिक चल रहा है वो। इसके अलावा कंप्यूटर एंड इंग्लिश का टेस्ट, यानी फर्स्ट वीक से ही आप चार टेस्ट देने की आदत डालेंगे। और जैसे जैसे मैथ्स के टॉपिक कंप्लीट होते जाएंगे आपको क्यूमुलेटिव टेस्ट मिलेंगे, यानी जो पिछला पढ़ा है वो भूल ना जाए तो वो भी आपको कंबाइन करके दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, पहला टेस्ट क्वाड्रेटिक का है और फिर प्रोग्रेशन पढ़ाया तो quadratic progression, quadratic progression determinant, quadratic progression determinant matrix, इस तरह से आपको टेस्ट मिलेंगे क्यूमुलेटिव। और दिसंबर तक ये चलेगा, तो यानी आप अभी से फर्स्ट संडे से ही वीक में फोर और फाइव टेस्ट भी दे सकते हैं, थ्री से फोर फाइव टेस्ट देंगे। और संडे का दिन आपके लिए एक ही चीज के लिए होगा, टेस्ट देना है, देन उसके बाद उसका दिन भर बैठ के एनालिसिस करना है, कॉपी में पहले खुद से सॉल्व करना है। प्रिंटेड सॉल्यूशन का यूज जब भी करें जब आपसे क्वेश्चन ना बने, गूगल पे सर्च नहीं करना है, किसी और का वीडियो नहीं देखना है, क्योंकि उससे आपका ब्रेन डेवलप नहीं होगा। देखिए समझिए, पेपर में आप क्वेश्चन जब ही सॉल्व कर पाएंगे जब आप खुद को लेवल पे डेवलप करेंगे। अब फिर भी आप बोलोगे सर कुछ क्वेश्चन बच गए, तो मंडे को नॉर्मली नहीं रखता, ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे में एनालिसिस क्लासेस होंगी लाइव, जिससे आपके जो क्वेश्चन बच गए वो जो आपने किए वो भी, जिन क्वेश्चन में आपने ज्यादा टाइम दिया है उनका टाइम कैसे रिड्यूस करें, ऑप्शन से कैसे करें, एलिमिनेट कैसे करें ऑप्शन को, एक्यूरेसी लेवल कैसे बढ़ाएं, कैसे ऑप्शन को रिजेक्ट करना, ये यूनिक चीजें आप सीखने वाले हैं। क्योंकि अभी तक आपको लगता है मेथड से ही सॉल्व करके होगा, नो, लॉजिक से होगा, ट्रिक से होगा, कंसेप्ट से होगा, ऑब्जर्वेशन से होगा, ऑप्शन रिजेक्शन से होगा, ये सब चीजें आप एनालिसिस में सीखेंगे। और पूरे हफ्ते का जो प्लान दूंगा वो पढ़ना है, साथ में एनालिसिस करना है। ये हर वीक का होगा। हर वीक के सैटरडे को पुराने वीक के पेपर सॉल्व करने, जिससे अगले संडे के आपकी परफॉर्मेंस अच्छी आए, ये आपको आदत डालनी है। फिर दिसंबर का जनवरी से फिर आपके फुल लेंथ टेस्ट होंगे, एफएलटी जिसे बोलते हैं। एफएलटी के बाद मॉक टेस्ट सीरीज होगी, मॉक टेस्ट सीरीज के बाद स्पेशल राउंड टेस्ट होंगे, यानी आपके लगभग हंड्रेड प्लस टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे, थर्टी फोर्टी के आसपास एफएलटी होंगे, सिक्सटी प्लस मॉक होंगे और कुछ स्पेशल टेस्ट होंगे टेन से ट्वेंटी। इतना कंटेंट है जो करीब करीब थ्री फोर गाइड गाइड के इक्विवेलेंट होगा, तो आपको कोई और चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस हब, इसका नाम इसलिए अभ्यास रखा है क्योंकि आप अभ्यास कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं।
तो इस अभ्यास टेस्ट सीरीज के साथ मैं श्योर हूं कि आपकी रैंक भी बूस्टअप होगी और आप अच्छी रैंक ला सकते हैं, और वो सब यूनिक फीचर है जो शायद कहीं नहीं मिल सकते। तो इसको ज्वाइन करिए और रेगुलर बेस पे पढ़ाई करिए। परफॉर्मेंस नहीं आने पे आप मुझसे बात भी कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं। अगर आपका टारगेट है 25 में टॉप रैंकर बनना, तो देर मत करिए। बस ये गलती मत करिए कि पहले सिलेबस करते हैं फिर टेस्ट देंगे, नहीं, जो सिलेबस करते जाएं उसका टेस्ट दें। और क्या सिलेबस करना है, मैं एक, एक और बात, बात, बात पे ध्यान रखता हूं कि किस ऑर्डर में पढ़ना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट। जैसे मैंने देखा कई बच्चे मुझे बताते हैं, सर हम अभी वेक्टर पढ़ रहे थे, कुछ ट्रिग्नोमेट्री नहीं। एक ऑर्डर ऑफ स्टडी होना चाहिए कि जिससे, क्योंकि मैथ्स में इंटरकनेक्शन बहुत होता है टॉपिक का, तो आपको पहले कौन सा, फिर कौन सा, फिर कौन सा, फिर कौन सा, वो सब करना है। कोई क्वेश्चन रॉन्ग होते हैं, कई बार कैलकुलेशन मिस्टेक से होते हैं, इंटरकनेक्शन बिटवीन टॉपिक से होते हैं, फॉर्मूले मिस्टेक से होते हैं, लॉजिक से होते हैं, उन सबको इंप्रूव करना है। तो अभ्यास टेस्ट सीरीज से जुड़िए और अभ्यास ऐसा करिए कि आप टॉप रैंकर बन सकें। Thank you and all the best.